Hello students, now we'll start with lists और हम लोग देखेंगे कि लिस्ट क्या है। अब अगर मैं कहूँ जो बेसिक डेटा टाइप है उसमें आपके मेन जो, जैसे कि आपने अगर अदर लैंग्वेजेस की बात करूँ तो आपने एरेज पढ़े होंगे। तो पाइथन में जो एरे का काम होता था वो एरे से भी एक बेटर हमारे पास डेटा टाइप है जो कि एक है जिसका नाम है लिस्ट। और उसके अलावा लिस्ट है, TUPLE है, ये दोनों हम इसी वीडियो में कवर करेंगे। उसके बाद डिक्शनरीज आपको पढ़नी है और सेट्स पढ़ने हैं। तो बेसिकली क्या है मैं आपको बताता हूँ। लिस्ट जो है आपका it is similar to your array, but एक ज्यादा इसमें खासियत है वो ये है कि जैसे कि जो मेरी लिस्ट है वो जरूरी नहीं है कि एक ही टाइप का जो डेटा स्ट्रक्चर है उसको, जो एक ही टाइप का डेटा है उसको स्टोर करे। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, मैं लेट से एक लिस्ट बनाता हूँ यहाँ पर, लेट से मैं एक लिस्ट बनाता हूँ और मैं अब बस आपको बता रहा हूँ कि कैसे जो सिंटेक्स है वो है। अब अगर मैं कहूँ एरे बनाता था, वन टू कॉमा थ्री एरे बनाया करते थे हम लोग, ये आपका एरे हो गया। फिर एरे को आप रन करा दीजिए तो एरे के एलिमेंट आपको दिख जाएँगे। यहाँ पर मेरे माई लिस्ट जैसे, या फिर मैं अगर कहूँ इसका नाम एरे ही कर दूँ तो इसके अंदर वन टू थ्री तीन एलिमेंट्स हैं और तीनों न्यूमेरिक टाइप के एलिमेंट्स हैं। अब ये हो गया लिस्ट की बेसिक। आपको ये याद रखना है, इनको स्क्वायर ब्रैकेट में आप क्लोज करते हैं लिस्ट को, ठीक है। अब इसके बाद क्या है, लेट से मेरे को कुछ एक एलिमेंट यहाँ पर फोर बढ़ाना है, एक और बढ़ाना है, तो मैं क्या करूँगा, माय लिस्ट एक फंक्शन लगा दूँगा डॉट अपेंड, और अपेंड में मैं डाल देता हूँ लेट से फोर, ठीक है। अब मैं इस माय लिस्ट को जरा रन करके देख लेता हूँ एक बार। तो अब यहाँ पर फोर इंक्रीज हो चुका है, तो माय लिस्ट में अब मेरा वन टू थ्री फोर। अब क्योंकि जो एरे हुआ करते थे वो अगर आपको याद हो, बेसिकली जिन लोगों को बिल्कुल कोडिंग नहीं आती है वो सोच रहे होंगे क्या हो रहा है यहाँ पे। जो भी डेटा हमारे पास होता है उस डेटा को मैं कहीं ना कहीं स्टोर करूँगा। अगर मेरे पास लेट से एक स्टूडेंट के रोल नंबर है तो उनको लेट से रोल नंबर को रोल नंबर इक्वल टू और अलग-अलग रोल नंबर में स्टोर कर सकता हूँ। इस तरह से हम लोग जो डेटा होता है अपना स्टोर करते हैं। तो ये एक कॉलम की तरह है, इसको अगर आप विजुअलाइज करो तो वो एरे होता था नॉर्मल लैंग्वेजेस में, जैसे सी की आप बात करो, बट यहाँ पर क्या फायदा है, लिस्ट ही आपकी जो ऐसी डेटा टाइप है जिसमें आप न्यूमेरिकल वैल्यू भी और कैरेक्टर वैल्यू भी कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। अब मैं एक और लिस्ट बनाता हूँ इक्वल टू, अब मैं इसके अंदर और इसी को रन करा लेंगे हम लोग। तो अब यहाँ पर देखिए, ये जो डेटा मैंने स्टोर किया है सिर्फ न्यूमेरिक डेटा नहीं है, यहाँ पर मैंने कैरेक्टर भी एक सेव करा दिया है। तो उस तरह से आप जो है कैरेक्टर्स को भी सेव करा सकते हैं एक लिस्ट के अंदर। ये है लिस्ट का फायदा। अब इसमें भी काफी चीजें आपको करनी होती हैं और जो भी आपका आउटपुट आएगा वो ऐसे आपको जो है कैरेक्टर जब भी आप रख रहे हो तो आप इसमें कोट्स में रखेंगे तो वो समझ जाएगा कि ये कैरेक्टर एलिमेंट है। ठीक है, अब नेक्स्ट आपका है कि इंडेक्सिंग। अगर मुझे कभी एक नेक्स्ट टॉपिक जो है वो आएगा दैट विल बी कि इंडेक्सिंग अगर मुझे करनी है। इंडेक्सिंग बेसिकली क्या है कि मेरे को कोई भी एलिमेंट जो है लिस्ट का वो उठाना है तो मैं कैसे उसको एक्सेस करूंगा। लेट से मुझे सिर्फ ए चाहिए, ठीक है, तो मैं तो मेरे को खाली ए मिल गया। ठीक है, मैंने कैसे किया मैं आपको बताता हूं। जो भी आपकी लिस्ट बनी हुई है उसकी इंडेक्सिंग आपकी हमेशा जीरो से चालू होती है। तो ये जीरो एलिमेंट, ये आपका फर्स्ट एलिमेंट, ये सेकंड एलिमेंट और ये आपका थर्ड एलिमेंट। तो मैंने जो इसका सिंटेक्स है आपको करना यही है। यहाँ पर मैंने अगर आप देखो तो पूरी लिस्ट को कॉल किया था, यहाँ पर पूरी माई लिस्ट को कॉल किया था, यहाँ पर मैं लिस्ट के सिर्फ थर्ड एलिमेंट को कॉल कर रहा हूं। This is what indexing is. अब इंडेक्सिंग में और अलग-अलग तरह से आप बहुत ज्यादा इंडेक्सिंग कर सकते हैं। जैसे कि लेट से मैं कहूं लिस्ट में मुझे यहां पर वन से लेकर आखिरी तक सारे एलिमेंट दे दो। इसका मतलब जीरो वन, वन से लेकर लास्ट जितना भी होगा वो सारे मुझे उठा के दे दो। तो इससे हम क्या कर सकते हैं, सब लिस्ट भी बना सकते हैं। यहाँ अगर इसको मैं कह दूं लिस्ट, इसको अगर डिनोट कर दूं इस तरह से, और यहाँ पर मैं लिस्ट थ्री देखूं तो ये एक नई लिस्ट बना दी मैंने। सो, इस हिसाब से आपको करना रहेगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। नाउ लास्ट चीज एक मैं आपको बताऊंगा कि इसमें क्या है, जरूरी नहीं है कि आप एक लिस्ट में सिर्फ यही रख सकते हैं, लिस्ट के अंदर भी आप लिस्ट डाल सकते हैं। सो, लिस्ट के अंदर लिस्ट कैसे, जैसे मैं कहूँ list five is equal to one comma two comma three comma इधर मैं डाल देता हूं। अब ये लिस्ट के अंदर एक लिस्ट हो गई, ठीक है। अब बेसिकली आपको एक क्वेश्चन मैं करा देता हूं कि किस तरह से इंडेक्सिंग जो है, नेस्टिंग, इसको कहते हैं नेस्टिंग। ये कॉन्सेप्ट है नेस्टिंग का कि मैं नेस्टिंग कैसे करा रहा हूं लिस्ट में। अब मैं यहाँ पर आपको एक छोटा सा एग्जांपल दिया है जिसमें मुझे ये टारगेट वर्ड को पकड़ना है। तो अब मैं कहूँ अगर मुझे नेस्ट को देखना है तो नेस्ट मेरा पूरा ये है one two three four then four five. अब मुझे सिर्फ टारगेट चाहिए, जैसे मैं नेस्टिंग करके आऊंगा मुझे सिर्फ अपने टारगेट तक पहुंचना है। तो उसके लिए अगर आप देखें तो यहां पर मैं देखूं जीरो वन टू और ये मेरा थर्ड एलिमेंट है जो कि एक पूरी लिस्ट है। तो अगर टारगेट तक मुझे पहुंचना है तो सबसे पहले तो मेरे को एंटर करना पड़ेगा ये थर्ड में। तो यहां से मैं थर्ड में एंटर किया, अब ये इस लिस्ट में पहुंच गया। अब इस लिस्ट में भी आगे मुझे, मैं सिर्फ आपको ट्रेवर्सिंग सिखा रहा हूं। ऐसे मान लीजिए कभी एक एग्जांपल जिंदगी में आपके आ गया जिसमें आपकी जो लिस्ट है वो नेस्टेड लिस्ट है और आपको ट्रेवर्स करके किसी एलिमेंट पे पहुंचना है, तो वो कैसे करेंगे। अब ये लिस्ट आ गई मेरे पास, यहां पर मैं देखूंगा जीरो अगेन वन अगेन, तो यहां पर टू जो है करूंगा। अब यहां पर भी मेरे को ये भी एक लिस्ट है अलग, इसमें भी अगर मैं जब तक जीरो पे नहीं जाऊंगा तब तक मैं टारगेट को अचीव नहीं करूंगा। तो अब मैंने ये फाइनली टारगेट अचीव कर लिया। So this is what is the concept of list. इसको आप और डेप्थ में प्रैक्टिस कर सकते हैं, आपको कितने भी क्वेश्चन इसके बेसिक मिल जाएंगे। इससे बाहर दुनिया में कोई कॉन्सेप्ट नहीं है लिस्ट का। नेक्स्ट मैं बात करूंगा टपल की। अब अगर इसके बारे में बात करूं, कुछ लोग ट्यूपल बोलेंगे, कुछ लोग टपल बोलेंगे, मैं टपल बोलता हूं इसको, ठीक है। तो अगर मैं टपल की बात करता हूं तो लिस्ट और टपल बिल्कुल सेम है, बस इनमें अंतर एक ये होता है कि list is mutable, tuple is immutable. मैं आपको ये समझाता हूं कैसे। जैसे मैंने माई लिस्ट यहां पर बनाया था, राइट। माई लिस्ट मेरी यहां पर आपको दिख रही है वन टू और थ्री, वन टू थ्री आपको दिख रही है। यहां पर मैं माई लिस्ट का लेट से एक एलिमेंट है सेकंड इसको देखेंगे, ये हमने देख लिया थ्री है। अब इसको चाहूँ तो मैं इक्वल टू डाल के और यहाँ पर नहीं नहीं माई लिस्ट ही। तो अब यहाँ देखिए मैंने इसको चेंज कर दिया है, फाइव की जगह ये फाइव आ गया है, थ्री को रिप्लेस करता हुआ, ठीक है। तो अब ये कैसे हुआ, क्योंकि यहाँ पे अपेंड तो मैं कर ही चुका था, असली लिस्ट मेरी ये बन चुकी थी, ठीक है, माई लिस्ट मेरी फाइनल ये थी, और थ्री की जगह क्योंकि मैंने zero one two second place पे एक नई चीज डाल दी, तो ये चीज जो है लिस्ट में मैं कर सकता हूं पर टपल में मैं नहीं कर सकता। तो टपल को अगर मैं कहूं tuples are immutable, whereas in list हम लोग चीजों को चेंज कर सकते हैं, एलिमेंट्स को चेंज कर सकते हैं। ये जो है चीज हर कोई पूछता है, इंटरव्यू में पूछता है बेसिक नॉलेज के लिए। टी लेट से एक टपल मैं कर रहा हूं और उसको जो आपको सिंटेक्स रहेगा दैट विल बी, ये आपके स्क्वायर ब्रैकेट थे और यहाँ पर अंतर बस इतना आ जाएगा कि ये आपके जो है नॉर्मल ब्रैकेट जीरो लेट से यहाँ पर मैं डालता हूं, ये मेरा एक टपल बन गया। बिल्कुल लिस्ट और टपल बिल्कुल सेम है, बस इम्यूटेबल हैं ये, ठीक है, इम्यूटेबल हैं, थोड़े से ये जो है फास्ट रहते हैं। तो जब क्योंकि इनमें कुछ आप चेंज नहीं कर सकते, थोड़ा सा बस इनमें डिफरेंस यही है कि ये थोड़े से फास्टर हैं लिस्ट से और इम्यूटेबल हैं। ये दो वर्ड्स आपको याद रखने हैं इंटरव्यू के हिसाब से। अब यहाँ पर अगर आप ट्राई भी करके देखेंगे, ये अगर मैं डाल के भी देखूंगा तो इसने एरर थ्रो कर दिया है क्योंकि सपोर्ट नहीं करता है, टपल इस चीज को सपोर्ट नहीं करता है। सो आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया हो। लिस्ट जो है और टपल आपका बस इतना ही है। इसके बाद हम लोग जो है डिस्कस आगे करेंगे डिक्शनरी और सेट्स और बुलियंस, ये सब तीनों एक ही अगले वीडियो में हो जाएगा। नॉर्मली भी मैं कितना भी कोशिश करूं दस मिनट से ज्यादा कम कंसाइज नहीं कर सकता हूं वीडियो को, तो इतना और हो जाता है। जिन लोगों को भी Certification करना है वो लोग सर्टिफिकेट के लिए रजिस्टर कर सकते हैं, नंबर आपको नीचे मिल जाएगा। जो लोग फॉलो कर रहे हैं थैंक्स, आप लोग इतने शिद्दत से फॉलो कर रहे हैं हमारे इस कोर्स को। Thanks for watching.